लास्ट मंथ ही रिलीज हुई tarot 1992 की एक नॉवल हॉररस्कोप पर आधारित है, जिसे निकोलस एडम्स ने लिखा था। मूवी की स्टोरी एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स की है, जिन्हें एक tarot कार्ड का बॉक्स मिलता है, जिसके बाद वो उनके ज़ोडिएक साइन और tarot कार्ड के बेसिस पर उनका भाग्य पढ़ना शुरू कर देते हैं। चीजें तब बदतर हो जाती है जब अगले दिन से उनके पढ़े हुए भाग्य सच होने लगते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट एक्सप्लेनेशन दूंगा tarot movie की, जो लास्ट मंथ ही रिलीज हुई एक horror movie है। मूवी की शुरुआत होती है एक घर से, जहां Haley, Grant, Paxton, Alice, Madeline, Lucas और पेज एक बड़े से रेंटल मेंशन पर एलिस का बर्थडे मना रहे होते हैं और इस ट्रिप पर आने से पहले हेली और ग्रांट का ब्रेकअप हो गया था। वो सभी बॉनफायर जलाकर गेम्स खेल रहे होते हैं, तभी ग्रांट अपने लिए एक बियर लेने अंदर आ जाता है, जहां उसे फ्रिज में बस एक ही कैन दिखती है। ग्रांट सभी को अंदर बुलाता है और वो देखते हैं कि खेल खेल में उन्होंने काफी पी ली थी। अब इतनी रात उन्हें जंगल के बीच कहाँ बियर मिलती, इसलिए वो घर में ही चारों तरफ देखने लगते हैं। वो घर के क्लोजेट, कैबिनेट्स और हर वो जगह देखते हैं जहाँ से उन्हें वाइन या ब्रांडी मिल सकती है, पर जब उन्हें कुछ नहीं मिलता तो सभी एक कमरे के पास इकट्ठा हो जाते हैं जहां दरवाजे पर कीप आउट लिखा हुआ होता है। लूकस ताले को तोड़ देता है और उन्हें वहां एक हिडन बेसमेंट मिलता है जहां ढेर सारी एंटीक चीजें और एस्ट्रोलॉजी आइटम्स रखी हुई थी। और वहीं पैक्सटन को tarot कार्ड का एक बॉक्स मिलता है, जिसे देखने के बाद हेली कहने लगती है कि ये हैंड पेंटेड है और हेली को एस्ट्रोलॉजी और ज़ोडिएक साइंस के बारे में थोड़ा बहुत पता था, इसलिए एलिस हेली से कहती है कि क्यों ना वो इसे पढ़कर सभी का भाग्य बताए। अब विदाउट अल्कोहल वो सभी tarot रीडिंग से ही खुद को बिजी रखने का डिसाइड करते हैं और हेली सबसे पहले एलिस के लिए एक कार्ड पढ़ना शुरू करती है और एलिस के भाग्य में आता है हाई प्रेस्टेस, जिसमें एक चुड़ैल उल्टा क्रॉस पकड़े खड़ी हुई थी। नेक्स्ट वो मैडलिन का भाग्य बताती है, जो रीडिंग के दौरान उसका वीडियो बनाने लगती है। मैडलिन के भाग्य में दी हैंग्ड मैन कार्ड निकलता है, पेज के भाग्य में मैजिशियन, पैक्सटन के भाग्य में the fool, Lucas the hermit, Grant the devil और अंत में हेली के भाग्य में डेथ आता है। अब गेम खत्म होने के बाद वो सभी सो जाते हैं और अगली सुबह अपने घर के लिए निकल पड़ते हैं। रास्ते में वो एक गैस स्टेशन पर रुकते हैं जहां लूकस एक लॉटरी टिकट खरीदता है और 700 डॉलर जीत जाता है। यहाँ हेली की रीडिंग सच हो जाती है क्योंकि उसने लूकस के भाग्य में पढ़ा था कि उसकी फाइनेंशियल स्टेटस बदलने वाली है, जिसके बाद वो सभी अपने अपने घर आ जाते हैं और रात में एलिस और पेज फोन पर बात कर रहे होते हैं। तभी एलिस को बाहर से कुछ आवाजें आने लगती है और देखने पर एटिक से सीढ़ी नीचे आ गई थी। एलिस जब ऊपर चढ़कर देखती है तो वहां ढेर सारे उल्टे क्रॉस टंगे हुए थे और अचानक से हाई प्रेस्टेज उसके सामने आ जाती है, जिसे देखकर एलिस नीचे गिर जाती है और हाई प्रेस्टेज उसे सीढ़ी से कुचलकर मार डालती है। अगले दिन सभी को लगता है कि ये बस एक एक्सीडेंट है और पेज को सहारा देने के लिए हेली आज उसी के साथ रुक जाती है।
मैडलिन को घर छोड़कर लुकस भी अपने घर की ओर जाने लगता है, पर आधे रास्ते उसे स्टेशन पर दी हर्मिट मार डालती है। सभी को लगने लगता है कि ये भी एक एक्सीडेंट है, पर हेली एक चीज नोटिस करती है और कहती है कि उसकी रीडिंग सच हो रही है और वो इंटरनेट पर ऐसी ही घटनाओं के बारे में सर्च करने लगते हैं, जहां उन्हें अल्मा स्ट्रॉम का एक आर्टिकल मिलता है जिसमें लिखा होता है कि मैक्सिको में कई लोगों की टैरोट रीडिंग से मौत हो गई थी। तो मैडलिन तुरंत दिए गए नंबर पर कॉल करने लगती है, पर वो सीधा वॉइस मैसेज पर जा रहा था, इसलिए वो दिए गए एड्रेस पर आ जाते हैं और अल्मा से बात करते हैं, जिसे ऑलरेडी उन कार्ड्स के बारे में सब कुछ पता था। अल्मा बताती है कि 1988 में उसके फ्रेंड्स भी एक एक करके मारे गए थे और बस वही बच निकली थी, क्योंकि उसने खुद का हॉरोस्कोप नहीं पढ़ा था। जिसके बाद अल्मा ने इस बारे में सर्च करना शुरू कर दिया और पता चला कि ऐसी कई सारी घटनाएं दुनिया भर में हो चुकी है, जहां इन टैरोट कार्ड रीडिंग से लोगों की मौत हुई थी। जिसके पीछे एक कहानी है कि 1798 हंगरी में एक रॉयल फैमिली में बच्चा होने वाला था और राजा की पर्सनल एस्ट्रोलॉजर एक औरत थी, जिसने एक दिन टैरोट रीडिंग में ये बताया कि उसकी वाइफ और बच्चा दोनों नहीं बचेंगे। राजा ने उसे दोबारा पढ़ने को कहा, पर हर बार डेथ ही आया। तो उस एस्ट्रोलॉजर और उसकी बेटी को गांव से बाहर निकाल दिया गया और कुछ समय बाद ठीक वैसा ही हुआ और राजा की बीवी और बच्चे मर गए। राजा ने एस्ट्रोलॉजर को जादू टोना करने वाली कहा और उसकी बेटी को मार दिया। तो बदला लेने के लिए उस एस्ट्रोलॉजर ने कार्ड्स पर काला जादू किया और खुद की बलि देकर अपनी आत्मा को कार्ड्स के साथ जोड़ लिया, ताकि जो कोई भी इन कार्ड से अपना भाग्य पढ़ेगा उनके नक्षत्र उनके ही खिलाफ हो जाएंगे। और थोड़े ही समय बाद राजा और उसके परिवार वालों की कार्ड्स की वजह से मौत हो जाती है। अब अगर हेली और उनके दोस्तों को जिंदा रहना है तो उन्हें जैसे भी करके कार्ड्स को नष्ट करना होगा। वो सभी वापस लौटने लगते हैं और कार में अपने अपने राशि के बारे में बात करने लगते हैं। तभी उनकी कार एक ब्रिज के पास आकर खराब हो जाती है। मैडलिन अपनी पॉकेट से फोन बाहर निकालती है और उस वीडियो को देखने लगती है जिसे उसने हेली के रीडिंग के दौरान शूट किया था, जिसके तुरंत बाद विंडो पर एक हैंग्ड मैन का चिन्ह बन जाता है और नीचे रन लिखा हुआ होता है, जिसे देखकर मैडलिन कार से उतरकर पागलों की तरह भागने लगती है और हैंग्ड मैन उसे मार डालता है। वो सभी इस घटना को अपनी आंखों से देखकर बहुत ज्यादा डर जाते हैं और पैक्सटन को लगता है कि अगर वो कुछ नहीं करेगा और बस अपने कमरे में ही रहेगा तो उसे कुछ नहीं होगा, इसलिए वो अपने घर चला जाता है, जबकि बाकी लोग tarot कार्ड को नष्ट करने के लिए उस पुराने मेंशन में आ जाते हैं। पैक्सटन अपने बिल्डिंग के पास पहुंचा ही था कि तभी उसे भी अपना कार्ड दी फूल दिखाई देने लगता है और वो उस पर लिफ्ट में हमला कर देता है। यहाँ हेली, ग्रांट और पेज मेंशन में आ जाते हैं और tarot cards को आग में डाल देते हैं, पर वो जल नहीं रहे थे, इसलिए मदद के लिए वो अल्मा को वहां बुलाते हैं, जो कहती है कि उन्हें tarot कार्ड से उस एस्ट्रोलॉजर की आत्मा को अलग करना होगा, तब जाकर ये कार्ड नष्ट होंगे। जिसके बाद वो सारे ज़ोडिएक साइन का एक चक्र बना देती है, पर एस्ट्रोलॉजर की आत्मा वहां आ जाती है और अल्मा का ही भाग्य पढ़ने लगती है, जिसमें the six swords आता है और ठीक इसके बाद अल्मा की इसी तरह से मौत हो जाती है।
वो सभी डर कर भागने लगते हैं और पेज हेली और ग्रांट से अलग हो जाती है और बेसमेंट में आ जाती है, जहाँ एक मैजिशियन उसे एक बॉक्स में बंद कर देता है और उसे बीच से काट डालता है। यहाँ हेली और ग्रांट एक कमरे में अपने भाग्य को बदलने के बारे में बात कर रहे होते हैं। तभी खिड़की से डेविल आकर ग्रांट को उठा ले जाता है और डेथ भी हेली पर हमला कर देता है। अब इससे पहले कि डेथ हेली को मार दे, ग्रांट वहां आकर उसे बचा लेता है और हेली जल्दी से जाकर एस्ट्रोलॉजर के tarot कार्ड से उसी का भाग्य पढ़ने लगती है और उसकी भी किस्मत में डेथ आ जाता है, जिसके बाद वो आत्मा और उसके tarot कार्ड नष्ट हो जाते हैं और हेली और ग्रांट बच निकलते हैं। अंत में पैक्सटन भी वहां आ जाता है, जो किसी तरह बच गया था और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। ये बस एक one time watch average horror movie है जिसे आप मज़े के लिए देख सकते हैं। ऐसी ही और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Horror Phobia को और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।